हेलो दोस्तों, welcome to art and craft with Tagar. देखिए, आज हम लोग ऐसा एक वॉल Mirror बनाएंगे। ये कैसा लग रहा है प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और जो कोई भी मेरे वीडियो को नया देख रहे हो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तो ऐसा नया नया आइडिया आपको मिलता रहेगा। देखिए, ये जो मेरे पास घड़ी है ये दस बारह साल पुराना है और टूट भी गया है इसका थोड़ा सा, और ये इसका जो मशीन है ये ख़राब हो गया, तो इसके लिए मैं इसको नया तरह से बनाने के लिए सोच रही हूँ। देखिए, इसका जो मशीन है इसको पहले निकाल लेंगे। इसका पीछे एक स्पेस होता है जहाँ से आप स्क्रू ड्राइवर से उसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो ये निकल जाता है। देखिए, ये निकल गया, तो इसके बदले में एक नया मशीन लगा लेंगे। इसको भी, नया मशीन को भी थोड़ा सा प्रेस कर देंगे तो इसके अंदर वो फंस जाएगा। और इसका जो जितने भी कांटा वगैरह है, हैंड्स वगैरह, उसको साइड में अभी रखेंगे। रख के मैं एक पुराना न्यूज़पेपर ली हूँ। इसका तो ये न्यूज़पेपर नहीं है, कैलेंडर है, थोड़ा सा हार्ड है इसीलिए इसको ली हूँ। थोड़ा सा हार्ड पाइप टाइप का बनाऊंगी। देखिए, एक कोने से ऐसे एक सिलाई ली हूँ, लेके इधर से घुमाते जाएंगे तो ये अपने आप ही ये पाइप बनता जाएगा। आपको जितना बड़ा या छोटा पतला उस हिसाब से आप बनाइए। आपको अगर पतला चाहिए तो अभी किसी पतला से करना पड़ेगा, मुझे यही साइज चाहिए तो मैं ये ली हूँ। देखिए, करके लास्ट में इसको फेविकॉल से चिपका दूंगी। देखिए, इतना सारा मैं रेडी कर ली हूँ। अभी देखिए, पीछे के गोल के नाप से मैं दो कार्डबोर्ड का टुकड़ा काटी हूँ, काट के बीच में से भी गोल करके कट कर ली हूँ, उसमें मशीन में बैटरी वगैरह चेंज करने के लिए। अभी इसमें स्केल के मदद से ऐसे निशान लगा लूँगी, इधर उधर करके, आपको पूरा नहीं लगाऊंगी। फिर जो पाइप है इसको एक एक करके जोड़ती जाऊंगी, बीच में से जोड़ूंगी। इसको कट करना था लेकिन अभी कट नहीं करेंगे, लास्ट में करेंगे। पहले कट करने से खुल जाने का चांस रहता है, तो इसीलिए मैं पहले इसको चिप सारे को चिपका दूंगी, फिर इसको कट करूंगी। देखिए, पहले जितने जहाँ जहाँ निशान लगाई थी इधर इधर इसको चिपका दूंगी, ग्लू गन के मदद से चिपकाऊंगी। फिर बीच बीच में जहाँ स्पेस खाली लग रहा है एक एक करके चिपकाती जाऊंगी, एक एक राउंड ख़त्म करूंगी, फिर और एक राउंड शुरू करूंगी। देखिए, ऐसे करके सारे को चिपका दूंगी। देखिए, सारे चारों तरफ इसको चिपका दी हूँ। अभी जो बीच में है इसको एक एक करके ऐसे फोल्ड करेंगे और कट कर लेंगे। ये पहले कट करने से इजी रहता है क्योंकि पेपर थोड़ा हार्ड था तो मुझे काटने में थोड़ा सा मुश्किल हुई थी बहुत। अगर मुझे मेरा वीडियो देख के कोई बना रहा है तो प्लीज़ कट कर लीजिएगा आप लोग पहले ही, फिर उसके बाद चिपकाइएगा। देखिए, ये मेरा रेडी हो गया। इसको मैं ऐसे लगा के ऐसे देख रही हूँ, इधर ये लगेगा, इसका थोड़ा सा स्टेप है घड़ी में पीछे, नहीं तो जिसका घड़ी में पीछे प्लेन है तो उसके लिए प्लेन ही सही रहेगा, बस बीच में एक काट करने से ही हो जाएगा। देखिए, अभी जो सेकंड पीस दो पीस काटी थी उसको भी पीछे से चिपका दूंगी तो थोड़ा ये मजबूत हो जाएगा। इसमें अच्छे से ग्लू लगा के फिर चिपकाऊंगी।
देखिए चिपका दी हूँ, फिर इसको भी लगाएँगे। अभी देखिए एक ऐसे जो कार्डबोर्ड है, कार्डबोर्ड का बॉक्स ली हूँ, लेके इसको रख के जो स्प्रे पेंट होता है एशियन पेंट्स का, ये जो गोल्डन कलर का है, इससे पूरा स्प्रे कर दूँगी अच्छे से इसको। किसी के ऊपर रखूँगी नहीं तो नीचे गिरेगा तो ये चिपक जाएगा, फिर निकलना मुश्किल हो जाता है, तो इसीलिए इसको पूरे में स्प्रे पेंट कर दूँगी। देखिए ये मैं पूरी रात भर इसको छोड़ दी थी सूखने के लिए, ये सूख गया है। अभी इसमें जो इसका जो मिडिल का जो हिस्सा है, इसके लिए मैं एक प्रिंटर से, कंप्यूटर से इसका जो कोई भी आप वॉल क्लॉक का जो डिज़ाइन आपको पसंद है, मैं गोल्डन बना रही हूँ तो गोल्डन कलर का एक ऐसे जो अच्छा वाला पेपर होता है, जो ग्लॉसी पेपर होता है, उसमें मैं इसको प्रिंट आउट निकाल ली हूँ। लेके लेके इसमें नीचे फेविकॉल लगाएँगे। फेविकॉल को ज़्यादा एक जगह पे नहीं लगाएँगे, पूरे में उसको फैला देंगे, दे के इसको चिपका देंगे। देखिए इसका जो अंदर जो कांटा लगाने का होल है वो दिख रहा है, तो उसको पेन के मदद से पूरा इसको होल को एकदम बड़ा कर लेंगे, जितना उसमें होल था पहले ही उतना होल उसका निकाल लेंगे। अभी पीछे देखिए ऐसे निकाल गया, इसका जो पेपर है वो थोड़ा बहुत जो बाहर निकला हुआ है, जितना हो सके मैं कट कर दूंगी। जब स्प्रे कर रही थी इसमें तो ये निकालना मैं भूल गई थी, तो बाद में निकाल दी थी मशीन, तो अभी इसको फिर से लगा रही हूँ। लगा के थोड़ा सा इधर भी पेपर दिख रहा है तो उसको भी एक किसी शार्प चीज़ से मैं उसको अंदर की तरफ प्रेस कर रही हूँ। और ये हैंड्स को लगा लेंगे, ये हैंड्स लगाना इसका अलग से एक, एक गांठ होता है तो उसमें इसको लगा लेंगे तो आसानी से ये लग जाता है। अभी ग्लास को भी लगा लेंगे, लगा के पीछे जो घड़ी का स्क्रू है वो टाइट कर देंगे। वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और जो कोई भी मेरे वीडियो को नया देख रहे हो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तो ऐसा नया नया आइडिया आपको मिलता रहेगा। देखिए स्क्रू टाइट हो गया, अभी इसको इसके अंदर इसको चिपकाना है, तो इसको उल्टा करके पहले रखेंगे, तो किसी पेपर के ऊपर मैं रख रख रही हूँ, रख के इसको ऐसे करके पूरा चारों तरफ इसको ग्लू लगाएंगे, लगा के इसको अच्छे से चिपका देंगे। ग्लू ज़्यादा करके लगाना पड़ेगा, निकल ना जाए वो ध्यान रखना पड़ेगा।
देखिए, इसको चिपका दूँगी, चिपक के थोड़ा सा पकड़ के रखेंगे तो अच्छे से चिपक जाएगा और इसको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा सेट होने के लिए। अभी देखिए, इसको उल्टा कर लेंगे। देखिए, मेरे पास ऐसे Mirror है, दो साइज़ का है, एक छोटा साइज़ टाइप का है, एक उससे थोड़ा सा बड़ा है। इसको इधर उधर करके कहीं भी आपको जहाँ मन पड़े, मन हो रहा है उधर आप चिपका लीजिए। देखिए, मैं ऐसे करके चिपका रही हूँ, थोड़ा तीन तीन छोड़ के ऐसे करके मैं बड़ा लगा रही हूँ, फिर बीच में दो दो करके दोनों साइड में लगा रही हूँ, फिर एक और एक बीच में जो है एक लगा रही हूँ। जो घड़ी मैं फेंकने वाली थी वो घड़ी को देखिए एकदम नया बना दी हूँ। कैसा लग रहा है प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।